Hello friends, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और पॉजिटिव फील कर रहे होंगे। आपको हमेशा ही पॉजिटिव फील करना है क्योंकि एक पॉजिटिव आपके लाइफ में सौ गुना पॉजिटिविटी अच्छा करता है, राइट? और आज के इस reading में हम देखेंगे आप दोनों की लाइफ में, आपके पर्सन की लाइफ में करंट में क्या चल रहा है और आपकी लाइफ में भी करंट में क्या चल रहा है, ठीक है? नियर फ्यूचर आप दोनों का बातचीत कब तक हो सकता है और अगर होता है तो क्या हो सकता है, ठीक है? एंड में आपके लिए एंजल गाइडेंस भी देखेंगे। चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वक्त इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। आप चाहो तो अपने विश कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, बार बार लिखने से विश आपके लिए सच हो जाती है, ठीक है? अगर आपको Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहां पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी, कॉल कैसे बुक करनी है। Angels, crystals, bracelet, crystal tree या क्रिस्टल्स के कोई भी प्रोडक्ट्स आपको लेने हैं, सेम नंबर पे कॉन्टैक्ट करना है। नंबर सिर्फ एक है जो वीडियो में और डिस्क्रिप्शन में, ठीक है? आपको आपका बर्थ डेट और नाम से चार्ज करके दिए जाते हैं। Triple A quality original crystals होते हैं, ठीक है? विद सर्टिफिकेट आपको दिए जाते हैं। अगर आप इंडिया में हो अगले सात दिन में आपके एड्रेस पे रिसीव हो जाएंगे और आउट ऑफ इंडिया रहते हो तो अगले पंद्रह दिन में, ठीक है? गाइड करिए यूनिवर्स, इस वक्त मेरे व्यूअर्स की लाइफ में क्या चल रहा है, इस वक्त मेरे व्यूअर्स की लाइफ में क्या चल रहा है। आपकी family, love life, career, positives, negatives. Guide करिए यूनिवर्स, इस वक्त मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की लाइफ में क्या चल रहा है। गाइड करिए यूनिवर्स, इस वक्त मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की लाइफ में क्या चल रहा है, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की लाइफ में क्या चल रहा है। Family, love life, career, positives, negatives. इन दोनों की करंट में म्यूचुअल एनर्जीज क्या है एक दूसरे के लिए, ये दोनों करंट में एक दूसरे के लिए क्या सोच रहे हैं, म्यूचुअल एनर्जीज। करंट में आप दोनों का ही reunion चाहिए, किसी मिरेकल का वेट कर रहे हो, पता नहीं रिश्ता कभी सही होगा भी कि नहीं। दोनों को ही अब दोनों को ही समझ में नहीं आ रहा है कि इस रिश्ते में क्या कुछ अच्छा होगा, क्योंकि प्यार तो दोनों प्यार दोनों साइड से है, ट्रू एनर्जीज भी है, शादी करने की इच्छा भी है, लेकिन सब कुछ डिस्टर्ब हो चुका है। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, लड़ाई झगड़ा, स्ट्रेस, टेंशन, बातचीत कंप्लीट बंद है या तो ऑन एंड ऑफ चल रहा है, दोनों में से कोई एक मैरिड है, कोई डिवोर्सी है, बहुत ज़्यादा मतलब उतार चढ़ाव आपने बहुत ज़्यादा देखे आपकी love लाइफ में।
म्यूचुअली है करंट में, आप दोनों ही किसी मिरेकल का वेट कर रहे हो, क्योंकि आपकी तरफ से भी कुछ हो नहीं पा रहा, आपके पर्सन की तरफ से भी नहीं। एफर्ट्स लगा लगा कर आप दोनों ही थक चुके हो, ठीक है। मैजिशियन का कार्ड है तो रीडिंग सबके लिए निकल के आई है। तो सबसे पहले हम आपकी बात कर लेते हैं। तो आपकी फैमिली में मुझे करंट में कुछ भी प्रॉब्लम दिखाई नहीं दे रहा, हर कोई एक दूसरे को समझ कर चल रहा है। इवन आपको भी हर को इवन आपको भी आपके घर वाले अच्छे से समझ रहे हैं, आपको इमोशनली हर्ट नहीं करते। आप जो भी डिसीजन लेते हो, आपके हर एक डिसीजन में आपको आपके घर वाले सपोर्ट करते हैं और आपके घर वाले करंट में आपसे खुश है और आप भी अपने घर वालों से खुश हो कि भले आपका पर्सन आपके पास नहीं है करंट में, लेकिन आपके घर वाले आपसे बहुत प्यार करते हैं और आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, जिस वजह से आपने अपने आप को संभाल लिया है। इवन आप अगर इवन आप अपने पर्सन के बिना ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए रेडी हो चुके हो। आप जैसे कि यूनिवर्स से बहुत ज़्यादा धन्यवाद कहते हो कि आपको ऐसी फैमिली मिली है जो आपको हर पल सपोर्ट करती है, समझती है, ठीक है। ना तो आपके फैमिली ने आपको कभी लव मैरिज करने के लिए मना किया है और ना ही आपके फैमिली ने आपको किसी चीज़ के लिए फोर्स किया है, इवन किसी और से शादी करने के लिए भी फोर्स नहीं किया है। कंप्लीट डिसीजन आपके ऊपर है, आपकी ज़िंदगी का आपको जो करना है आपके पेरेंट्स, आपके फैमिली आपको सपोर्ट करेगी। आपकी लव लाइफ की बात करूँ तो यस, आप आज भी आपके पर्सन का ही वेट कर रहे हो। आपकी फीलिंग्स अभी तक वैसे के वैसे ही है, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, बस होप्स लगे हुए, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है और कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, लेकिन चांसेस स्ट्रांग है या तो आपके पर्सन की लाइफ में, लेकिन चांसेस बहुत स्ट्रांग है कि आपके पर्सन की लाइफ में रोमांटिक थर्ड पार्टी है, जिस वजह से आपके पर्सन आपके लिए कोई भी डिसीजन नहीं ले पा रहे। आपका दिल टूट रहा है, आपको बहुत गुस्सा आता है, परेशानी बढ़ रही है, स्ट्रेस बढ़ रहा है, इवन आपका अपने हेल्थ के ऊपर फोकस नहीं है। कहीं ना कहीं लगता है कि काश मैं भी झूठा प्यार करती तो अच्छा होता। आपको लगता है कि इस पर्सन ने मुझसे झूठा प्यार किया था, क्योंकि अगर प्यार सच्चा था तो ये इस तरह से नो कांटेक्ट में नहीं डालता मुझे, इसे मेरी थोड़ी तो फिक्र होती। आपके पर्सन को आपकी कुछ भी फिक्र नहीं है, इस वजह से आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है। और इतनी नेगेटिव एनर्जीज देने के बावजूद भी आपकी फीलिंग्स आपके पर्सन के लिए चेंज नहीं हुई है। आप दिल से इस पर्सन का वेट कर रहे हो, जैसे आपका और जैसे कि आप इनसे शादी करना चाहते हो। आपके करियर में भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ अच्छे से मैनेज कर रहे हो। इवन आप जहाँ पर भी हो, आपके आपके कलीग्स भी आपसे सेटिस्फाइड है, आपके बॉस भी आपसे सेटिस्फाइड है और आपको सपोर्टिव है, ठीक है। इवन आप अपने करियर में बहुत कुछ अच्छा कर रहे हो। हो सकता है कि आपको कोई नई जॉब अभी अभी लगी है, या तो आपका प्रमोशन हुआ है, या तो कोई अच्छी एग्जाम आपने, या तो कोई एग्जाम आपने पास कर लिए सक्सेसफुली, ठीक है। करंट में आपके करियर में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। इवन आप ग्रो कर रहे हो, आप इवन आप ग्रो कर रहे हो, सक्सेसफुल बन रहे हो, फाइनेंस अट्रैक्ट कर रहे हो, जिंदगी में आगे बढ़ रहे हो।
अगर पॉजिटिव्स की बात करूँ तो यस, आपने डिसाइड कर लिया है, अब बस बहुत हो गया, बहुत इमोशनल होकर देख लिया, अब नहीं, अब मुझे अपने इमोशंस पे कंट्रोल रखना है, क्योंकि मेरे इमोशंस की वजह से ही मुझे हर बार तोड़ा गया है, इसके साथ बार बार खेला जाता है, मेरे इमोशंस का लोग फायदा उठाते हैं। अब चाहे मुझे कितना भी किसी के लिए बुरा लगे, लेकिन मैं प्रैक्टिकली बिहेव हो जाए, लेकिन आप हमेशा प्रैक्टिकली सोचोगे, आप सोचोगे अपना फायदा नुकसान, आप सोचोगे सामने वाला किस तरह से आपके साथ माइंड गेम खेल रहा है, आप अब अपना दिमाग लगाओगे। ये पॉजिटिव्स में है। अब आप इमोशन से दूर जा रहे हो, बहुत ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि आपको अब ये रियलाइज हो चुका है कि आपके इमोशंस के साथ बार बार खेला गया है। इमोशनल ब्लैकमेल करना बहुत आसान है आपके लिए, आपको इमोशनल ब्लैकमेल करना किसी के लिए भी आसान है, ठीक है। तो पॉजिटिव्स में है कि आपने अपने आप को प्रैक्टिकल करना डिसाइड कर लिया है, जो कि अभी तक हुए नहीं हो, लेकिन हो जाओगे, ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि क्योंकि ऐसा डिसाइड करना ही एक कदम है प्रैक्टिकल होने की तरफ, ठीक है। अगर नेगेटिव्स की बात करूँ, आप बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट फील करते हो, आपको लगता है क्योंकि आपकी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा होने के बावजूद आपकी ज़िंदगी में प्यार नहीं है, आपको उसकी कमी महसूस होती है, कहीं ना कहीं लगता है कि वो एनर्जीज, वो पॉजिटिविटी जो आपको आपके पर्सन से मिलती है, वो आपको एक अलग सी एनर्जीज देती है अपनी ज़िंदगी में और ज़्यादा अच्छा करने के लिए, और वो एनर्जीज आपसे मिसिंग है। आप उस एनर्जीज के बिना शायद ज़िंदगी में कुछ कर ही नहीं सकते, आपने इस तरह से सोच लिया है। हालांकि सब कुछ अच्छा है, फिर भी लग रहा है कि इससे भी अच्छा कुछ हो सकता है, लेकिन मेरा पर्सन मेरे पास नहीं है, इसी वजह से ज़्यादा टाइम तक अच्छा नहीं रहेगा, मैं ज़्यादा टाइम तक अच्छे जी नहीं पाऊंगी, पता नहीं, लेकिन मुझे पता नहीं आपका एनर्जी लेवल बहुत ज़्यादा डाउन होते जा रहा है, आपका एनर्जी लेवल बहुत ज़्यादा डाउन होते जाएगा, आपकी मेंटालिटी जैसे नेगेटिव थॉट्स कर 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 आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब कर लिया है, ये नेगेटिव्स में है, ठीक है। तो आपको करंट एनर्जीज में इन नेगेटिव एनर्जीज से बाहर निकलने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और ये थॉट्स दिमाग से निकाल दो कि अगर ये पर्सन नहीं आएगा, इसके एनर्जीज अगर मुझे नहीं मिलेगी, पॉजिटिव एनर्जीज, लव वाइब्रेशंस अगर मुझे नहीं मिलेंगे, तो ज़िंदगी में कुछ बचा ही नहीं है। इस थॉट्स को आपको अपने दिमाग से बाहर निकालने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ठीक है। अगर आपके पर्सन की ज़िंदगी की बात करूं, आपके घर वाले तो फिर भी आपको समझते हैं, वो आपके सुख दुख में आपके साथ है, लेकिन इनके घर वाले नहीं है। इनके घर वाले बहुत ज़्यादा सेल्फिश लोग हैं, टेन ऑफ वैंड्स की एनर्जीज है, इनके ऊपर सिर्फ बर्डन बनकर बैठे हैं। हर कोई आपके पर्सन को सिर्फ अपने फायदे के जैसे यूज करता है, अपना काम निकलवाते हैं और गायब हो जाते हैं। पैसों के लिए आते हैं, कुछ पैसों के लिए आते हैं या तो कुछ काम कराने के लिए आते हैं, और बार बार आपके पर्सन को जो कि इनकी जिम्मेदारियां याद दिलाई जाती हैं, ठीक है। इनकी फैमिली में इनको कोई सपोर्ट नहीं करता, लेकिन इनका बर्डन बढ़ा कर रखा है, और आपके पर्सन इनका बर्डन झेल झेल कर परेशान हो चुके हैं। अब इनका दिल कर रहा है इनकी फैमिली को छोड़कर भाग जाने का, इस बर्डन को उठाकर फेंक देने का। अब इससे ज़्यादा ये इन लोगों को मैनेज नहीं कर सकते, इन लोगों को बर्दाश्त नहीं कर सकते।
आपके पर्सन अपने फैमिली में, अपने फैमिली वालों के साथ, उन लोगों के साथ, जितने भी लोग हैं इनकी फैमिली में, अगर कोई रोमांटिक थर्ड पार्टी भी है, इनके मम्मी पापा भाई बहन जो भी है, आपके पर्सन अभी इन सबसे निकलना चाहते हैं। ये अपने फैमिली में बिल्कुल भी खुश नहीं है। अगर इनकी लव लाइफ की बात करूँ, एनर्जी सेम है, ये भी चाहते हैं अपने पर्सन से शादी करना, मतलब कि आपसे शादी करना चाहते जरूर है, लेकिन मैजिशियन भी बता रहा है कि आप डिवाइन टाइमिंग का ही वेट कर रहे हो, कब क्या होगा आप दोनों को ही पता नहीं है। बस कोई मिरेकल ही है जो आपकी लव लाइफ को अच्छा कर सकता है। करंट एनर्जीज में आपके पर्सन ने अपनी लव लाइफ को डिवाइन पे सरेंडर कर दिया है, इस उम्मीद के साथ कि जो होगा अच्छा होगा। जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि आप दोनों ने बहुत कुछ करके देख लिया लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हुआ है, तो अब आपके पास कोई ऑप्शन बचता ही नहीं है। इस वजह से आपके पर्सन ने भी करंट में इसी तरह से माइंडसेट क्लियर कर लिया है कि अगर आप इनकी किस्मत में हो तो आप जरूर, आप दोनों का reunion होगा, ठीक है। होप से इनको कि होगा जरूर। अगर इनके करियर की बात करूँ तो इस करियर में भी सब कुछ अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छे से मेहनत कर रहे हैं, पैसा अट्रैक्ट कर रहे हैं। कोई है जो इनको इमोशनल ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहा है अपने काम, अपना काम निकलवाने के लिए, लेकिन आपके पर्सन सूझबूझ के साथ काम कर रहे हैं, ठीक है। करियर में इनके कोई प्रॉब्लम नहीं है, फाइनेंस भी इनका करंट में अच्छा है। अगर पॉजिटिव्स की बात करूँ तो आपके पर्सन के अंदर एक ही अच्छी बात है कि वो माइंड गेम अच्छे से खेलते हैं, इनको दूसरों को अपनी बातों में फंसाना अच्छे से आता है, इनको फाइनेंस अट्रैक्ट करने के लिए दिमाग लगाना आता है, दूसरे के ऊपर इनकी, दूसरों के हर एक एक्शन के ऊपर इनकी नजर रहती है कि कौन कब क्या कर सकता है, जिस वजह से इनको इनके करियर में तो कभी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, ठीक है। और यही दिमाग इन्होंने अपनी लव लाइफ में भी यूज किया था पास्ट में। तो पॉजिटिव्स में है कि आपके पर्सन अपने आप को बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड समझते हैं और जो कि इजीली किसी को भी बेवकूफ बना सकते हैं, इतना कॉन्फिडेंस इस पर्सन के अंदर है और ये जो भी डिसीजन लेते हैं वो राइट ही होगा, इतना कॉन्फिडेंस इस पर्सन के अंदर है। तो एक पॉजिटिव बात है कि आपके पर्सन बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट है, ठीक है। तो ये पॉजिटिव बात है कि आपके पर्सन को खुद पर बहुत ज्यादा भरोसा है, ये नहीं सोचते दूसरों के बारे में, दूसरों को दुख हो रहा है, अच्छा लग रहा है, नहीं लग रहा है, इनको सिर्फ अपनी पड़ी रहती है, एक सेल्फिश एनर्जीज, जिस वजह से इनको इतना तकलीफ नहीं होता है दुनिया से, ठीक है। वो बात अलग है कि इनकी फैमिली वाले इनको बहुत तकलीफ देते हैं, ठीक है। ये दुनिया को बेवकूफ बना सक, ये दुनिया को बेवकूफ बना सकते हैं लेकिन अपने फैमिली को नहीं। अगर नेगेटिव्स की बात करूँ, आपके पर्सन अपनी जिंदगी में जैसे कि आपको भुलाने के लिए आपकी बार बार इस पर्सन को याद आती है और जो कि जब याद आती है तो ये पर्सन अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकते, ठीक है। तो माइंड डिस्ट्रैक्ट करने के लिए, बुरी बातें, बुरे थॉट्स अपने दिमाग से निकालने के लिए और घर वालों का जो स्ट्रेस है उससे दिमाग से निकालने के लिए आपके पर्सन ओवरलोड ले रहे हैं काम का। ये बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, ये पर्सन अपने हेल्थ पर बिल्कुल भी फोकस नहीं दे रहे हैं, ये दिन रात मेहनत कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ मेहनत करके पैसा अट्रैक्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस पर्सन की हेल्थ अच्छी नहीं है और काम का लोड ज़्यादा लेने की वजह से इस पर्सन का जो कि और मतलब फैमिली में तो डिस्टर्बेंस है ही, लव लाइफ भी डिस्टर्ब है और जो कि अच्छा होगा इस होप्स के साथ जी रहे हैं और इस एनर्जीज में इन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा बिजी कर लिया है, ठीक है। नेगेटिव्स आया है क्योंकि अगर ये पर्सन इतना काम करेंगे तो शायद तो इनके हेल्थ फ्यूचर में बहुत ज़्यादा खराब हो सकती है, ठीक है। तो ये आप दोनों की, तो ये आप दोनों की लाइफ थी। अब हम चेक करते हैं आप दोनों में अगर बात होनी है तो कब तक हो सकती है। गाइड करो यूनिवर्स, इन गाइड करो यूनिवर्स, इनके पार्टनर का इनसे कब तक कम्युनिकेशन हो सकता है, इनके पार्टनर का इनसे कम्युनिकेशन कब तक हो सकता है, कम्युनिकेशन कब तक हो सकता है। कुछ लोगों को आठ दिन में एक्शन आने वाला है, कुछ लोगों को आठ हफ्ते भी लग सकते हैं, ठीक है। तब तक आपको हिम्मत रखनी होगी। जब एक्शन आएगा तो क्या हो सकता है, जब एक्शन आएगा तो इन दोनों में क्या हो सकता है, उस वक्त की एनर्जीज क्या रहेगी जब इनके पर्सन इनसे बात करेंगे, जब इन दोनों का कम्युनिकेशन होगा, सेलिब्रेशंस होगा, खुशियाँ होगी। आपके पर्सन ने जो आपसे अपना प्यार छुपा कर रखा था वो आपको दिल खोल कर सब कुछ बताएंगे, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा खुश रहने वाले हो। इवन हो सकता है कि आप जिस बात का इंतज़ार कर रहे हो वही बात आपको आपके पर्सन के ज़बान से सुनने को मिलेगी, ठीक है। तो स्ट्रेंथ रखो, बहुत जल्दी सब कुछ अच्छा होगा, इस बात का आपके पर्सन को भी यकीन है। व्हील ऑफ फॉर्चून है यहाँ पे, ठीक है। तो यस, आपके लिए एंजल गाइडेंस भी देख लेते हैं करंट में। एनर्जीज तो पॉजिटिव आई है फ्यूचर के लिए। गाइड करिए यूनिवर्स, ऐसे एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स के लिए एंजल गाइडेंस क्या है, ऐसी एनर्जीज में मेरे व्यूअर्स के लिए करंट में एंजल गाइडेंस क्या है। Within the next few weeks, जैसे मैंने बोला आठ हफ्तों में आपका रिश्ता अच्छा होने वाला है, ठीक है। आप जो चाहते हो आपको वो सब कुछ मिलेगा अगले कुछ हफ्तों में, ठीक है। तो यस, यही है रीडिंग। अगर रीडिंग रेजोनेट है वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको आपकी Personal Reading करानी है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, वहाँ पे आपको डिटेल्स मिल जाएगी कॉल कैसे बुक करनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।